देखिए जो इसके आगे का पोर्शन हम पढ़ने वाले हैं वो उसमें भी हम इसी का यूज़ करेंगे और उसे समझेंगे, ठीक है। चलिए देखिए, अब हमको ये बताना है कि फ्री फॉल यानी कि मुक्त गति होता क्या है। हम ये समझेंगे कि मुक्त गति होता क्या है, मतलब फ्री फॉल या इसको गुरुत्वीय गति भी अपन कहते हैं, ठीक है। तो हमारी हेडिंग होगी यहाँ पे गुरुत्वीय गति, गुरुत्वीय गति या इसी को बोलते हैं अपन मुक्त गति, इसी को मुक्त गति भी बोला जाता है। इसको हम बोल, बोलते हैं ग्रेविटेशनल, ग्रेविटेशनल Motion या इसे बोला जाता है फ्री फॉल, ये नाम भी देते हैं फ्री फॉल, या इसको हम बोलते हैं गुरुत्वीय गति, ठीक है। अब इसे समझिएगा, हम इसमें ये कहते हैं कि यदि कोई कण, यदि कोई कण इस प्रकार गति करता है कि, यदि कोई कण इस प्रकार, इस प्रकार गति करता है कि, इस प्रकार गति करता है कि उस पर केवल, उस पर केवल गुरुत्वाकर्षण बल, उस पर केवल गुरुत्वाकर्षण बल ही लग रहा है, गुरुत्वाकर्षण बल ही लग रहा है, तो, तो उसके, तो उसके इस प्रकार की गति को, तो उसके इस प्रकार की गति को गुरुत्वीय गति, गुरुत्वीय गति या मुक्त गति, गुरुत्वीय गति या मुक्त गति या गुरुत्वाकर्षण के अधीन गति कहते हैं, या गुरुत्वाकर्षण के अधीन गति कहते हैं। ठीक है, अब ये बात समझिएगा, इसमें एक नोट आपको लिखना हो, एक नोट लिखना है आपको, वो समझिए। हम कहते हैं कि गुरुत्वीय गति में, गुरुत्वीय गति में कण का त्वरण, कण का त्वरण गुरुत्वीय त्वरण के बराबर होता है। गुरुत्वीय त्वरण के बराबर, गुरुत्वीय त्वरण के बराबर होता है। ये नोट है और इसे आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए जी इसे एक बार समझिए। हम यहाँ पे ये कहते हैं कि गुरुत्वीय गति या मुक्त गति आखिर होता क्या है। तो हम इसमें कहते हैं कि अगर कोई भी कण इस प्रकार गति करे कि उस पर केवल गुरुत्वाकर्षण बल ही लगे, मतलब इसके अलावा कोई बल और न लगाया जाए, तो उसके इस प्रकार की गति को हम गुरुत्वीय गति या मुक्त गति या गुरुत्वाकर्षण के अधीन गति कहते हैं। इसमें आपको एक नोट ध्यान रखना है कि गुरुत्वीय गति में जो कण का त्वरण होता है वो गुरुत्वीय त्वरण के बराबर होता है। अब गुरुत्वीय त्वरण के बराबर होता है, इसका मतलब क्या है <clears throat> कि जो हम वहाँ पे ए यूज़ करते थे वो ए की जगह अब हम जी पुट करेंगे। ए की जगह क्या पुट करेंगे, जी पुट करेंगे। और जो जी की वैल्यू होगी वो होती है 9.8 मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर, या अप्रोक्सीमेट में हम ले सकते हैं इसको 10 मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर। कहानी समझ में आ रही है? तो ए यानी कि गुरुत्वीय त्वरण, यानी कि इसको बोलेंगे ए की जगह जी रखेंगे, इसकी वैल्यू 9.8 मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर होती है, या इसे हम 10 मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर ले सकते हैं, जिससे कि हमारा क्वेश्चन जल्दी सॉल्व हो जाए। ठीक है, तो ये होता है। अब यहाँ पे ज़रा ध्यान से देखिएगा, जो गुरुत्वीय त्वरण होता है ना वो हमेशा अर्थ की तरफ होता है, धरती की तरफ। हमेशा इसकी डायरेक्शन जो डी की जो जी की दिशा की बात कर रहे हैं, जी के डायरेक्शन की बात कर रहे हैं, ये हमेशा नीचे की तरफ होगा और नीचे की तरफ होगा। और इसकी वैल्यू को आप चाहें तो 9.8 रखें या फिर आप रख सकते हैं 10 मीटर पर सेकंड का स्क्वायर। आप या तो ये रखिए या तो ये रखिए, दोनों में से रख के आप आंसर कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है ना। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा कि इसकी जो डायरेक्शन होती है वो हमेशा नीचे की तरफ ही होगी। ये बात समझ में आ गई। अब हम इसमें जो गति का समीकरण होता है उससे लिखेंगे। तो देखिए अब हम लिखेंगे गति का समीकरण।
इसको बोलते हैं equation of equation of motion, equation of motion. अगर हम पहले समीकरण की बात करें तो देखिए, अच्छा यहाँ पे हम आपको कुछ चीज़ बता दें पहले समीकरण लिखने से पहले कि यहाँ पर आप क्या क्या रखने वाले। अच्छा पहले लिख लें, देखिए आप पहले समीकरण को लिखते हैं v is equals to U plus A T, दूसरे समीकरण को लिखते हैं s equals to U T plus half A T का स्क्वायर। जो तीसरा समीकरण आपका होता है वो होता है v का स्क्वायर बराबर u square plus two A S, ये होता है। अब देखिए यहाँ पे जब आप मुक्त गति यानी कि गुरुत्वाकर्षण के अधीन जब आप कोई क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो उस टाइम आपको इनमें कुछ चेंजेस करने पड़ते हैं। जैसे आप v के जगह यानी कि अंतिम वेग की जगह अंतिम वेग v ही रखेंगे, आप u यानी कि प्रारंभिक वेग की जगह u ही रखेंगे, लेकिन अच्छा t की जगह आप रखेंगे t, ये यही रखेंगे। लेकिन अब यहाँ पे बात हो रही है कि जो s है, s को हम विस्थापन बोलते थे, लेकिन यहाँ पे s की जगह h रखेंगे और s की जगह अब ऊंचाई, ऊंचाई ये होगा, h क्या होगा, ऊंचाई, ठीक है। A की जगह अब हम रखेंगे g, और g क्या होता है, गुरुत्वीय त्वरण। तो अब समझिए जब ये सब चेंजेस करेंगे तो जो पहला समीकरण बनेगा वो v equals to U plus G T बनेगा। A के प्लेस में हमें क्या पुट करना है, g। दूसरे समीकरण की बात करें जहां s होता था वहां h लिखना है, h equals to U T plus half G T का स्क्वायर ये लिखना है। तीसरे समीकरण की बात करें तो ये आएगा आपका v का square is equals to U square plus two G H आपका ये होगा। तो जो आप इसमें समीकरण यूज़ करने वाले हैं, इक्वेशन ऑफ मोशन यूज़ करने वाले हैं, वो अब ये करेंगे, ठीक है, अब ये करेंगे और इनकी हेल्प से हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। बात अब ध्यान से सुनिएगा, इसमें कुछ बातें और इम्पॉर्टेंट होती हैं, मतलब साइन कन्वेंशन, ठीक है। जो चिन्ह होता है ना, साइन कन्वेंशन को बोला जाता है चिन्ह परिपाटी। तो अब जरा इसे आप ध्यान से समझिएगा, क्योंकि न्यूमेरिकल में यूज़ करना है ना, तो हमें प्लस माइनस का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, मतलब केयरफुली ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। अब जरा समझिए, कोई भी कण या तो ऊपर से नीचे की तरफ गिरेगा या तो कोई भी कण नीचे से ऊपर की ओर फेंका जाएगा। तो अगर नीचे से ऊपर या ऊपर से नीचे अगर इस तरीके से, यानी कि कोई ऊंचाई अगर ये आपका कण कवर करे, तो हम कहते हैं कि वो मुक्त गति कर रहा है या गुरुत्वीय गति कर रहा है या इसके अधीन गति कर रहा है, ठीक है, आप ये कहेंगे। तो जरा ध्यान से समझिएगा, आप ये चीज़ जानते हैं कि जी हमेशा किधर की तरफ होता है, नीचे, तो जी हमेशा नीचे की तरफ होगा।
अब मान लीजिए कि आप किसी पार्टिकल को छोड़ रहे हैं, किसी कण को छोड़ रहे हैं। अच्छा ध्यान से समझिएगा, अगर हम किसी कण को छोड़ते हैं ना तो यहाँ पर u की वैल्यू ज़ीरो होती है। U की वैल्यू क्या होती है? ज़ीरो। अगर मान लीजिए सारी राशियों की बात करें, सारी भौतिक राशियों की बात करें, फिजिकल क्वांटिटीज़ की बात करें, अगर सभी की डायरेक्शन नीचे ही हो तो यहाँ पर बाकी सबको पॉजिटिव लेंगे और g को भी आप लेंगे पॉजिटिव, ठीक है, g को भी लेंगे पॉजिटिव। अगर सारी चीज़ें नीचे हैं, जैसे आपका s नीचे हो, आपका v नीचे हो, आपका u नीचे हो, आपका g तो नीचे है ही, तो अगर ये सारी की सारी क्वांटिटीज़ एक डायरेक्शन में है, आप नीचे हैं, अगर सभी के सभी नीचे हैं तो आप इनको पॉजिटिव ले लीजिए और आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर किसी कण को आप ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं, अगर ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं तो आपको जो भी क्वांटिटी, जैसे S की बात करें, आप S नहीं, यहाँ पे H की बात करें, H की बात करें, आप U की बात करें, आप V की बात करें, आप चाहे मतलब इनकी बात करें, ये सभी के सभी पॉजिटिव होंगे। लेकिन G यहाँ पे हमेशा निगेटिव होगा अगर कोई कण ऊपर की तरफ जा रहा है तो, क्योंकि इसकी डायरेक्शन हमेशा किधर होगी, नीचे की तरफ, बाकी किधर है, ऊपर की तरफ। तो अगर ऊपर की तरफ पॉजिटिव लेते हैं तो नीचे की तरफ निगेटिव लेना पड़ेगा। अगर आप नीचे की तरफ निगेटिव लेते हैं तो अगर नीचे की तरफ पॉजिटिव लेते हैं तो ऊपर की तरफ निगेटिव लेना पड़ेगा। तो खैर आपको इन बातों का ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब हम न्यूमेरिकल की तरफ मूव करेंगे। हमें देखिए इसमें इससे ज़्यादा बहुत कुछ पढ़ना नहीं होता है, ठीक है, बहुत कुछ अपने को पढ़ना नहीं होता है। बस ये होता है कि आप इनको इतनी बातें सीख जाते हैं तो आप इससे रिलेटेड या इस तरीके के क्वेश्चंस आराम से कर सकते हैं, ठीक है। न्यूमेरिकल में कुछ कॉन्सेप्ट और यूज़ होंगे, हम आपको वो कॉन्सेप्ट पहले ही समझा दे रहे हैं ताकि न्यूमेरिकल करते वक्त आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। हाँ जी, कुछ बातें हैं जिनको आपको ध्यान रखना है, ये आप अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा। जैसे अगर हम फर्स्ट पॉइंट की बात करें तो हम ये कहते हैं कि अगर हम किसी कण को छोड़ते हैं, अगर हम किसी कण को छोड़ते हैं छोड़ते हैं तो हम कहते हैं कि उस टाइम u की वैल्यू ज़ीरो होती है। U की वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो। और फेंकते हैं तो u की वैल्यू ज़ीरो नहीं, जो दिया होगा वही होगा। दूसरे की बात करते हैं हम, हम ये कहेंगे कि जब भी हम किसी कण को ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं, किसी कण को हम ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं तो अधिकतम ऊंचाई की अगर बात करता है, अगर ये कहता है कि कोई कण अधिकतम ऊंचाई तक जाएगा तो जब भी अधिकतम ऊंचाई, अच्छा अधिकतम ऊंचाई को बोलते हैं मैक्सिमम हाइट, इसको बोलते हैं एच मैक्स बोल सकते हैं या इसको बोलते हैं मैक्सिमम हाइट, ठीक है, मैक्सिमम हाइट ये बोलेंगे। तो अगर अधिकतम ऊंचाई की बात करता है तो हम ये कहेंगे कि जब एच मैक्स आएगा यानी कि अधिकतम ऊंचाई आएगा, उस टाइम आपका अंतिम वेग यानी कि v, v क्या होता है आपका अंतिम वेग, अंतिम वेग ज़ीरो होता है। अंतिम वेग क्या होता है, ज़ीरो होता है उस टाइम। तो आप ये बातें ध्यान रखिएगा, अगर हम किसी कण को ऊपर की तरफ फेंकते हैं और वो कण कुछ कुछ दूर जाने के बाद वापस नीचे आने लगता है, तो नीचे तब आता है जब उसका, जब वो अधिकतम ऊंचाई कवर कर चुका होता है, अधिकतम ऊंचाई पर जा चुका होता है और अधिकतम ऊंचाई पर उसका अंतिम वेग क्या होता है, ज़ीरो होता है। तो ये खैर न्यूमेरिकल में हमको यूज़ करना है, तो आप ये ध्यान रखिएगा। चलिए जी अब न्यूमेरिकल करते हैं। देखिए जो हमारा क्वेश्चन दे रखा है वो क्वेश्चन क्या है, बोल रहा है कि एक गेंद को धरातल से u मीटर पर सेकेंड की चाल से ऊपर की तरफ फेंका जाता है। ठीक है, जरा क्वेश्चन समझिए। हमसे ये बोल रहा है कि किसी कण को धरातल से हम ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं, किसी कण को धरातल से ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं u वेग से। प्रारंभिक वेग क्या है, u है, u metre per second, u metre per second से फेंक रहे हैं। और आगे हमसे ये बोल रहा है कि कितने समय बाद यह उच्चतम बिंदु पर होगा, कितने समय बाद यह उच्चतम बिंदु पर होगा। हम मान लेते हैं कि उच्चतम बिंदु जो इसका है वो ये है, ठीक है, और उच्चतम बिंदु का मतलब होता है एच मैक्स, अधिकतम ऊंचाई, मैक्सिमम हाइट। तो हमसे बोल रहा है कि कितने आ, क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, हाँ बोल रहा है क्वेश्चन में हमसे ये कि कितने समय बाद यह उच्चतम बिंदु पर होगा। अगर हम बात करें उच्चतम बिंदु, उच्चतम बिंदु पर v की वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो। कितने समय बाद, यानी कि हमसे पूछ रहा है टाइम, कि टाइम क्या होगा, ये हमसे पूछ रहा है। पहले की बात कर लेते हैं, ठीक है, हाँ ये पूछ रहा है। यहाँ पर अगर समझें तो प्रारंभिक वेग, प्रारंभिक वेग क्या दे रखा है, u, प्रारंभिक वेग u दे रखा है। अगर हम त्वरण की बात करें तो त्वरण यानी कि एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन के प्लेस पे हम रखेंगे g, ठीक है। अंतिम वेग की बात करें तो अंतिम वेग क्या है, v।
तो अंतिम वेग यानी कि v और v की वैल्यू दे रखी है ज़ीरो। अब देखिए अपने को समय दे, समय पूछ रहा है, u दे रखा है, g दे रखा है, v दे रखा है और t पूछ रहा है। तो हम गति का पहला समीकरण यूज करेंगे, v equals to u plus G T, आप ये रखेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे समझिए, पार्टिकल किधर जा रहा है, ऊपर की तरफ, g किधर लगता है, नीचे की तरफ। तो अगर हम इनको पॉजिटिव ले लेते हैं, अगर ये प्लस हो जाता है तो फिर ये आपका माइनस होगा, ठीक है। अगर ऊपर को हम प्लस लें तो नीचे वाली को क्या लेना पड़ेगा, माइनस। V की वैल्यू क्या है, zero, is equal to U तो u है प्लस, अब g, g के प्लेस पे हम g पुट करेंगे और वो g क्या, g नहीं अभी a लिखिए, ठीक है, बाद में रखते हैं a, a t। अब देखिए यहाँ पे हम बात कर रहे हैं a के प्लेस पे, तो हम पुट करेंगे माइनस जी और ये आपका होगा t। ज़ीरो बराबर आपका आ जाएगा u plus minus minus G T, इसको उठा के इधर लाइए तो जी टी बराबर आपका आएगा u, यानी कि t बराबर आपका आएगा u बाई जी। तो इतने सेकेंड लगेगा, ठीक है। अधिकतम ऊंचाई तक पहुंचने में इस कण को u बाई जी समय लगेगा। अब यहाँ पे अगर u की कुछ वैल्यू दे रखी होगी 10 मीटर, 15 मीटर, बीस, दस मीटर पर सेकेंड, 20 मीटर पर सेकेंड, जो भी वैल्यू दे रखी होती यहाँ पुट करते और आपका आंसर आ जाता, ठीक है। अगर हम नेक्स्ट पार्ट की बात करें तो नेक्स्ट पार्ट यानी कि बी क्या दे रखा है, बोल ये रहा है कि गेंद द्वारा प्राप्त की गई अधिकतम ऊंचाई, गेंद द्वारा प्राप्त की गई अधिकतम ऊंचाई क्या होगी, यानी कि हमसे पूछ रहा है एच मैक्स। एच मैक्स का मतलब मैक्सिमम हाइट यानी अधिकतम ऊंचाई। प्रारंभिक वेग क्या दे रखा है, यू, ठीक है। ए की जगह क्या दे रखा है, माइनस जी, और यहाँ पे आपका v क्या दे रखा है, ज़ीरो, ठीक है। अब यूज क्या करेंगे, हमसे अधिकतम ऊंचाई पूछ रहा है, तो अभी हमने देखा था कि h is equals to U T, लेकिन t तो दिया नहीं है। देखिए हम पहले के हिसाब से, समय भले निकल के आया है लेकिन हम पहले के हिसाब से लगाएंगे, तो जब समय नहीं दिया है तो हम third equation of motion use करेंगे, और ये होता है v स्क्वायर बराबर u square plus two A S, ये होता है। V के जगह अभी रखिए, u के जगह u square plus two A की जगह रखेंगे माइनस जी और s की जगह रखेंगे h मैक्स, और जैसे ही h मैक्स यानी कि अधिकतम ऊंचाई रखेंगे तो v तुरंत क्या हो जाएगा, ज़ीरो, तो ये ज़ीरो का स्क्वायर लिख देंगे, ठीक है। ज़ीरो का स्क्वायर कितना होता है, ज़ीरो बराबर u square minus plus minus two G H max ये लिखेंगे, ठीक है। अब इसको उठा के इस साइड लेके आए तो टू जी एच मैक्स बराबर आपका आ जाएगा यू स्क्वायर, ठीक है, ये आएगा।
यहाँ से आप एच मैक्स जब लिखेंगे तो एच मैक्स बराबर आपका आ जाएगा U square by two G, यानी कि जो अधिकतम ऊंचाई होगी, मैक्सिमम हाइट होगी, वो U square by two G के बराबर होगी। ठीक है, तो इसे आप ध्यान रखिए। चलिए बात समझ में आ गई कि अधिकतम ऊंचाई कितनी होगी। ठीक है, अब चलिए थर्ड की बात करते हैं। तो इसमें से सी पार्ट हमको ये दे रखा है कि गेंद को वापस धरातल तक आने में कितना समय लगेगा। गेंद को वापस धरातल तक आने में कितना समय लगेगा, हमसे ये पूछ रहा है। ठीक है, चलिए यहाँ जरा आप ध्यान से आप समझिएगा, हमसे सी पार्ट की बात कर रहा है। हमसे ये बोल रहा है कि गेंद को हम फेंके, यहाँ तक गया, फिर वापस ग्राउंड तक आता है, मतलब जहाँ से फेंके थे वहीं तक वापस आता है, तो बताइए कितना समय लगेगा, इसमें कितना समय लगेगा। तो देखिए हमसे पूछ रहा है टाइम, टाइम कितना लगेगा। आपने इसको फेंका कितने से था, यू से, ए की वैल्यू क्या है, माइनस जी। अब बोल रहा है वापस आना है, वापस आने का मतलब जहाँ से कण चला था अगर वहीं से वापस आ जाता है तो हाइट कितनी होगी, ज़ीरो, ऊंचाई कितनी होगी, ज़ीरो। अरे यहीं से जब चला था और यहीं पे अगेन आ गया तो ऊंचाई क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। ठीक है, अब देखिए इसके हिसाब से t हमसे पूछा है, u दिया है, a दिया है, h दिया है, तो हम दूसरा समीकरण यूज़ करेंगे। तो ये होगा h is equals to U T plus half A T का स्क्वायर, ये हो जाएगा। H की जगह हम रखेंगे ज़ीरो, u तो u और t प्लस हाफ a की जगह माइनस जी और ये t का स्क्वायर। देखिए ज़ीरो बराबर U T minus plus minus half G T का स्क्वायर ये बनेगा, इसको उठा के इधर लाएंगे तो हाफ जी टी का स्क्वायर इज इक्वल्स टू आपका बन जाएगा यू टी। ठीक है, ये बनेगा। अब देखिए t, एक t से एक t कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से t बराबर क्या आएगा, दो को यहाँ भेजिए तो टू यू और g कहाँ चला जाएगा, नीचे। ठीक है, ये आ गया। तो हम देख रहे हैं कि जो यहाँ से अगेन यहीं पर आने में जो समय लगेगा वो टू you by जी के बराबर लगेगा। अब आपको एक बात ध्यान रखनी है, बात क्या ध्यान रखनी है, देखिए अभी अभी हमने देखा था जो पहला क्वेश्चन था कि अधिकतम ऊंचाई तक यानी कि इस बिंदु तक पहुंचने में जो समय लगा था वो समय लगा था you by ji.
लेकिन आप देख रहे हैं कि यहाँ से जब यहाँ पहुँच रहा है अगेन, तो जो समय लग रहा है वो समय लग रहा है आपका टू you by जी। अच्छा, टू you का मतलब क्या है? आप देख रहे हैं कि दो टाइम हो गया, पहले का टू टाइम। इसका मतलब ये है कि अगर हम किसी पार्टिकल यानी किसी कण को कुछ ऊंचाई तक फेंकते हैं और जो अधिकतम ऊंचाई तक पहुंचने में समय ले रहा है, वहां से फिर आपके हाथ में आने में उतना ही समय लगेगा। जितना अधिकतम ऊंचाई पहुंचने में समय लेता है उतना ही आपके हाथ में वापस आने में भी समय लेता है। ठीक है, तो यहाँ से आप देख रहे हैं कि जो समय आपका हो जाता है वो टू टाइम हो जाता है, अधिकतम ऊंचाई का टू टाइम हो जाता है। ठीक है, चलिए, तो ये क्वेश्चन हमारा यहीं पे कंप्लीट होता है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हाँ जी, चलिए देखिए, इसमें आप जितनी भी चीज़ें बताई जा रही हैं आप उसको अच्छे से कॉपी कर लीजिए और आप ज़रूर प्रैक्टिस कर लें ताकि अगर इस तरीके के क्वेश्चंस आएँ तो आपसे हो जाएं। ठीक है, और आप देख रहे हैं कि हम आपको जो भी चीज़ समझा रहे हैं एक इजी वे में समझा रहे हैं ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो समझने में और ना ही क्वेश्चन करने में। हाँ जी, ठीक है। हाँ जी, चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है अपने को? नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कि एक गेंद को 100 मीटर की ऊंचाई से ऊपर की तरफ 40 मीटर पर सेकेंड के वेग से फेंका जाता है। ठीक है, तो आगे बोल रहा है फर्स्ट क्वेश्चन में कि गेंद को उच्चतम बिंदु तक जाने में लगा समय। चलिए जो भी क्वेश्चन है हम सारे क्वेश्चंस की बात करते हैं, लेकिन सबसे पहले क्वेश्चन समझते हैं कि है क्या। बोल रहा है कि एक गेंद को 100 मीटर की ऊंचाई से ऊपर की तरफ फेंका जाता है। ये क्वेश्चन जो भी है ना, ये एक बेटर क्वेश्चन है क्योंकि इसके पार्ट बड़े अच्छे अच्छे हैं। यहाँ से ये बोल रहा है कि जैसे एक मान लीजिए कि ये मकान है, ठीक है, और ये मकान जो है यहाँ से 100 मीटर की ऊंचाई पर है, ये 100 मीटर की ऊंचाई पर है ग्राउंड से। इसके बाद बोल रहा है कि यहाँ से यानी कि छत से किसी गेंद को ऊपर की तरफ फेंका जाता है, किसी गेंद को 100 मीटर ऊपर से यानी कि छत से 40 मीटर पर सेकेंड से, यहाँ से ये 40 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से फेंका जाता है। ठीक है, तो हमसे बोल रहा है पहला क्वेश्चन कि गेंद को उच्चतम बिंदु तक जाने में लगा समय। अगर हम पहले पार्ट की बात करें तो पहले पार्ट में इस ऊंचाई से कोई भी मतलब नहीं है, कोई भी मतलब नहीं है। बोल रहा है कि अधिकतम ऊंचाई तक पहुंचने में कितना समय लगेगा, यानी कि हम बोल देते हैं कि एच मैक्स तक। और आप सभी को पता ये चल गया है कि अधिकतम ऊंचाई यानी एच मैक्स का मतलब ये होता है कि वहाँ पर अंतिम वेग क्या होगा, ज़ीरो, अंतिम वेग ज़ीरो। तो यहाँ से अब देखिए हमसे पूछा है टाइम कि यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में कितना समय लगेगा।
तो अगर हम पहले पार्ट की बात करें तो हम इसमें कहेंगे कि u की वैल्यू जो दे रखी है वो 40 मीटर पर सेकेंड दे रखी है, 40 मीटर पर सेकेंड। उसके बाद जो आपका v दे रखा है, v ज़ीरो दे रखा है। अब आगे बात करें a की बात, तो देखिए आप कण को ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं, गेंद को ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं, लेकिन g लगातार किधर लगता है, नीचे की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पे a के प्लेस पे माइनस जी पुट करेंगे और हमसे पूछा है टाइम, यानी कि ये क्या होगा। तो आप सबने पिछले वाला क्वेश्चन देखा है कि यही क्वेश्चन सेम था। तो v की वैल्यू क्या होगी, u प्लस ए टी, ऐसा रखेंगे। पहला इक्वेशन, पहला गति का समीकरण प्रयोग होगा यहाँ पे। V की वैल्यू ज़ीरो है, u की वैल्यू आप देख रहे हैं कि 40 प्लस a की वैल्यू आपकी दे रखी है माइनस जी और आपसे t पूछ रखा है, ठीक है। तो देखिए ज़ीरो बराबर 40 plus minus minus G T ये होगा। जरा इसको जी टी को इधर लाइए तो जी टी बराबर आपका आएगा 40, तो यहाँ से टी बराबर आपका आ जाएगा 40 बटे में जी। अच्छा जी की वैल्यू क्या होगी, तो जी की वैल्यू हम लगभग रख देंगे यहाँ पे 10 मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे केवल जी की बात करेंगे, ठीक है, क्योंकि जी के प्लेस पे हमने क्या पुट रखा है, अच्छा सो छोड़ो इसको, आप कंफ्यूज हो जाओगे। अच्छा देखिए जी की वैल्यू क्या होती है, माइनस जी तो हम पुट कर चुके थे, लेकिन जी की वैल्यू 10 होती है, तो 40 बटे में 10 यानी कि ये आएगा 4 सेकेंड। यानी हम ये बोलेंगे कि अगर किसी कण को हम 40 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से फेंकेंगे तो अधिकतम ऊंचाई तक पहुंचने में वो 4 सेकेंड का समय लेगा, ठीक है। चलिए अब हम सेकेंड पार्ट की बात करते हैं, यानी कि बी, ये आपका ए है और ये बी। बी देखिए क्या दे रखा है, बोल रहा है कि गेंद द्वारा प्राप्त की गई अधिकतम ऊंचाई क्या होगी। अब हमसे पूछ रहा है कि आप ये अधिकतम ऊंचाई बताइए, ठीक है, यानी कि हमसे एच मैक्स पूछ रहा है, अधिकतम ऊंचाई यानी एच मैक्स, ठीक है। ये यू की वैल्यू आपको दे रखी है 40 मीटर पर सेकेंड और ए की वैल्यू आपको दे रखी है माइनस जी, और यहाँ से हमसे और आगे v की वैल्यू क्या दे रखी है, तो v की वैल्यू आपको जीरो दे रखी है। कौन सा गति का समीकरण यूज़ करना चाहिए, तो आप यहाँ देख रहे हैं कि टाइम का तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है, या आप टाइम निकाल चुके हैं तो आप टाइम आप या तो दूसरे समीकरण को यूज़ करिए या तो तीसरे को। अगर आप टाइम का यूज़ नहीं करना चाहते, अगर मान लीजिए आपके सामने ये डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता तो आप कैसे करते, तो आपको थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन लगाना पड़ता है, यानी v square equals to U square plus two A S, आप ये लगाते।
V के प्लेस पे क्या रखेंगे, ज़ीरो, तो ज़ीरो का स्क्वायर, u के प्लेस पे 40 का स्क्वायर प्लस टू ए के प्लेस पे माइनस जी, और s के प्लेस पे आप क्या रखेंगे, तो s के प्लेस पे आप रखेंगे h मैक्स, ये रखेंगे, ठीक है। अब देखिए ज़ीरो का स्क्वायर कितना होगा, ज़ीरो, चालीस गुणे चालीस यानी चालीस का स्क्वायर, इसको यह रहने दीजिए, प्लस माइनस क्या होगा, माइनस, और दो, जी की वैल्यू आप दस रख दीजिए, ये और ये एच मैक्स, ठीक है। जरा इसको उठा के ना इधर लाइए, तो जब इधर लेके आएंगे तो बीस एच मैक्स बनेगा और बीस एच मैक्स बराबर चालीस का स्क्वायर ये बनेगा। तो यहाँ से एच मैक्स बराबर आपका आ जाएगा चालीस का स्क्वायर यानी चालीस गुणे चालीस बटे में बीस, तो ये आ जाएगा बीस दूनी चालीस और ये चालीस दूनी अस्सी। तो यहाँ से देख रहे हैं कि एच मैक्स जो आएगा वो आपका आएगा अस्सी मीटर, यानी कि जो ये गेंद अधिकतम ऊंचाई प्राप्त करेगी वो अधिकतम ऊंचाई आपकी होगी अस्सी मीटर, ठीक है। तो ये हमारा बी पार्ट। अब हम सी पार्ट की बात करते हैं। देखिए ये इजी क्वेश्चन है, इतने टफ क्वेश्चंस नहीं होते हैं, बस इसे अगर आप एक बार करना सीख लेते हैं तो मतलब आपको सारी बातें समझ में आ जाती है। आप करना सीख जाते हैं कि ये क्वेश्चन किस तरीके से किए जाते हैं। मतलब ये इतने टफ क्वेश्चंस नहीं है, लेकिन क्या है ना कि जब अपन सीख रहे हैं तो सारी बातें अपने को सीखते हुए चलना होता है। अब हम सी पार्ट की बात अगर करते हैं तो सी देखिए बोल रहा है कि गेंद को छत पर वापस आने में कितना समय लगेगा। आप ये डायरेक्ट क्वेश्चन भी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ तक पहुँचने में कितना समय लिया था, तो यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में जो समय लगा था वो चार सेकेंड लगा था। तो पिछले वाले क्वेश्चन में हमने आपको बताया था कि वापस जहाँ से चला था वापस वहीं तक आने में जो ये अधिकतम ऊंचाई तक पहुंचने में जितना समय लगता है उसका दोगुना समय लगता है, दोगुना समय। तो दोगुना समय का मतलब कि यहीं से यहीं तक आने में उसे आठ सेकेंड का समय लगेगा। लेकिन जब अपन क्वेश्चन कर रहे हैं तो अपन ऐसे कर ले, देखिए यहाँ पे अगर अगर ऊंचाई की बात करें तो ऊंचाई कितना हो जाएगा जीरो, क्योंकि यहाँ से चला था जब यहीं आएगा तो ऊंचाई आपकी जीरो। यू की बात करें तो यू आपको दे रखा है 40 मीटर पर सेकेंड, ये दे रखा है, ठीक है। ए की बात करें तो ये माइनस जी दे रखा है और अपने से पूछ रहा है समय यानी कि टी। अब देखिए अब कौन सा इक्वेशन ऑफ मोशन यूज़ करें, तो हम थर्ड करेंगे। तो थर्ड का मतलब s बराबर u t plus half A t का स्क्वायर ये रखेंगे। S की जगह क्या रखेंगे, h, और h बराबर क्या है, s की जगह रखेंगे h और h बराबर जीरो। U आपको 40 दे रखा है, t पूछ रहा है, प्लस एक बटे दो, a के प्लेस पे माइनस जी और ये आपका t का स्क्वायर, ठीक है। चलिए अब देखिए जीरो बराबर चालीस टी माइनस प्लस माइनस एक बटे में दो गुणे जी की जगह दस रखिए और ये टी का स्क्वायर, तो दो पचे दस, ये देखिए फाइव टी स्क्वायर, इसको इधर लेके आइए तो माइनस में प्लस में हो जाएगा, तो five t square is equal to चालीस टी। आप ये देखेंगे टी से टी कैंसिल कर दीजिए तो फाइव टी बराबर आपका चालीस आ जाएगा, तो टी बराबर आपका आएगा चालीस बटे में पाँच, यानी ये आ जाएगा आठ। तो यानी कि फिर से छत से गेंद को फेंकते हैं और छत तक वापस आने में आठ सेकंड का समय लगेगा। क्लियर है? चलिए देखिए अब हम डी की बात करते हैं। डी अपने को दे रखा है कि गेंद को धरातल तक पहुंचने में कितना समय लगेगा। गेंद को धरातल तक पहुंचने में कितना समय लगेगा। धरातल तक का मतलब अभी तो छत की बात हो रही थी, अब उसे ग्राउंड तक पहुंचाना है। मतलब आपने गेंद को फेंका, गेंद ऐसे गया और गेंद वापस धरातल तक आता है, तो बोल रहा है कि यहाँ तक पहुंचने में ओवरऑल कितना समय लेगा। ठीक है, देखिए हम अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो इस मतलब इस क्वेश्चन में ये जो पार्ट है ना, ये सबसे बेहतर पार्ट है, सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। अगर ये सीख गए तो आप सब कुछ सीख जाएंगे। चलिए अब इस क्वेश्चन को हम आपको अलग से सिखाते हैं। हाँ जी, देखिए हम करें कि 40 मीटर पर सेकंड से हमने गेंद को फेंका था और गेंद ऐसे गया और फिर वापस ग्राउंड तक आता है। अगर हम यहाँ पे बात करें कि गेंद का ओवरऑल विस्थापन कितना हुआ है, तो देखिए अगर हम विस्थापन की बात करें तो गेंद यहाँ से चली थी और यहीं तक आ गई, तो विस्थापन यानी कि हाइट कितनी हो जाएगी, ज़ीरो। हाइट कितनी हो जाएगी, ज़ीरो। और अब यहाँ से यहाँ तक अगर जो दूरी कवर करती है, देखिए अगर हम इसमें बात करें तो ये ओवरऑल ये दूरी और ये दूरी मिलके मतलब के विस्थापन ये ज़ीरो हो जाएगा। तो गेंद ओवरऑल कितना विस्थापन तय करेगी, तो इतना ही तय करेगी। लेकिन आप गेंद को फेंक रहे हैं ऊपर, तो ऊपर जाती हुई चीज़ को अगर लेते हैं पॉजिटिव, फाइनली आप इसके नीचे आ रहे हैं। अंतिम जो हो रहा है आपका, अंतिम समय में जो काम कर रहे हैं वो आपका नीचे की तरफ आ रहे हैं, मतलब आपकी गेंद नीचे की तरफ आ रही है, तो नीचे की तरफ आती हुई चीज़ को हम लेंगे निगेटिव। और अगर ओवरऑल विस्थापन की बात करें तो गेंद का ओवरऑल विस्थापन कितना होगा, 100 मीटर, और यही उसका विस्थापन होगा। लेकिन यहाँ पे ऊंचाई की बात करें तो देखिए आप इधर की तरफ जा रहे हैं और ऊंचाई जो फाइनली कवर हो रही है वो नीचे की तरफ, यानी कि इसको 100 नहीं लिखेंगे, माइनस सौ लिखेंगे, ठीक है। तो जो आपका विस्थापन यानी कि आपकी गेंद ने ऊंचाई कवर किया है वो माइनस सौ मीटर किया है, ठीक है। यही चीज़ समझना इसमें सबसे इम्पोर्टेंट होता है। चलिए अब आगे की कहानी इसमें समझते हैं। एच तो हो गया, यू कितना था आपका 40 मीटर पर सेकेंड। अगर हम ए की बात करें तो ए बराबर था माइनस जी। अब ध्यान से समझिए, जो भी देखेंगे ना वो यहीं से देखा जाएगा, आप कहीं और से नहीं देखेंगे। जो भी चीज़ देखेंगे आप यहीं से देखेंगे, ठीक है। गेंद शुरुआत में किधर जा रही थी, ऊपर, तो प्लस चालीस मीटर। आपका त्वरण किधर लग रहा था, नीचे, तो ये रहेगा, ठीक है। अब आपसे समय पूछ रहा है कि समय क्या होगा। आप देखिए इसमें कौन सा इक्वेशन यूज कर सकते हैं, तो थर्ड, सेकेंड यूज करेंगे क्योंकि टाइम पूछ रहा है, ठीक है। तो सेकेंड यूज करेंगे तो लिखेंगे S is equals to U T plus half A T का स्क्वायर हम ये रखेंगे, ठीक है। अब S के जगह क्या रखेंगे, H, तो H की जगह आप क्या रखने वाले हैं, माइनस सौ, तो माइनस सौ बराबर U कितना है चालीस, T हमसे पूछ रहा है, प्लस हाफ ए की जगह रखेंगे माइनस जी और जी की वैल्यू दस और ये टी का स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए माइनस सौ बराबर चालीस टी माइनस प्लस माइनस एक बटे दो गुणे दस और ये टी का स्क्वायर, तो दो पचे दस ये आ जाएगा, माइनस सौ बराबर चालीस टी माइनस फाइव टी का स्क्वायर ये बनेगा। सबको उठा के आप इस साइड लेके आइए, तो ये बन गया फाइव टी का स्क्वायर माइनस चालीस टी माइनस सौ। देखिए कैसे, माइनस था इधर आएगा तो प्लस, प्लस था इधर आएगा तो माइनस, और ये माइनस में है ही, बराबर जीरो। अब इसमें से देखिए सब में से पाँच कॉमन ले सकते हैं, तो पाँच जब कॉमन लेंगे तो टी स्क्वायर माइनस आठ टी माइनस बीस बचेगा, बीस बचे सौ बराबर जीरो। अब पाँच से जीरो में भाग देंगे तो जीरो आएगा, तो इधर बचेगा आपका T square minus eight T minus बीस बराबर जीरो, और ये आपका अब समीकरण बन गया, ठीक है। अब इसे सॉल्व करना है, इस इक्वेशन को सॉल्व करना है।
हाँ जी, चलिए अब जरा इसे समझिए। हम ये देख रहे हैं कि टी स्क्वायर है, इसे भी हटा देते हैं यार। हाँ, T square minus five T minus sorry minus eight T minus बीस बराबर ज़ीरो, ठीक है। अब देखिए यहाँ एक है, यहाँ बीस है, तो एक गुणे बीस, द्विघात समीकरण आपको सॉल्व करना आता है, बीस बना, बीस को हम लिख सकते हैं दो गुणे दस, हम जल्दी से बता दे रहे हैं कि यही होगा। तो आठ को हम क्या लिख सकते हैं, आठ को हम लिख सकते हैं दस माइनस दो, ये लिखेंगे। तो यहाँ से टी स्क्वायर माइनस आठ को क्या लिखेंगे, दस माइनस दो, अरे एक को हटा दें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ टी माइनस बीस बराबर जीरो, यहाँ से T square minus minus plus minus, ये दस टी बनेगा, माइनस और माइनस प्लस टू का टी में गुणा करेंगे तो टू टी माइनस बीस बराबर ज़ीरो ये बन जाएगा। यहाँ से टी, तो टी माइनस दस प्लस दो, तो ये बनेगा टी माइनस दस बराबर ज़ीरो। देखिए दोनों में से टी माइनस टेन कॉमन ले लेंगे, तो ये टी माइनस टेन ये बन गया, और ये बन गया टी प्लस टू, और ये आ गया आपका ओवरऑल ज़ीरो, ठीक है। एक बार हम लिखेंगे टी माइनस टेन बराबर ज़ीरो और एक बार लिखेंगे टी प्लस टू बराबर ज़ीरो, तो टी बराबर आपका आ जाएगा प्लस टेन और टी बराबर आपका आएगा माइनस दो, तो ये सेकेंड, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप एक चीज़ समझिए, ये तो होगा नहीं क्योंकि समय कभी भी ऋणात्मक नहीं होता है, निगेटिव कभी टाइम हो ही नहीं सकता है। तो आपका समय होगा दस सेकेंड, यानी कि गेंद को अगर हम यहाँ से सौ मीटर की ऊंचाई से फेंकते हैं तो ग्राउंड तक आने में जो समय लगेगा वो दस सेकेंड का समय लगेगा, दस सेकेंड का समय लगेगा, ठीक है। ये सबसे बेहतर पार्ट है इस क्वेश्चन का, सबसे बेहतर पार्ट है, इसे आप ज़रूर समझें। जो आपको माइनस हंड्रेड दिखाया गया ना, उस बात को आप समझिएगा कि विस्थापन आपका यहाँ पे कैसा हो रहा है, निगेटिव, और जब विस्थापन निगेटिव होगा तो आप माइनस में रखेंगे, ठीक है। बाकी चीज़ों से मतलब नहीं है, बाकी चीज़ें तो ऊपर की कैंसिल हो गई थी तो वहाँ से कोई मतलब नहीं है। चलिए अब जरा हम नेक्स्ट पार्ट की बात करते हैं, यानी कि आपका नेक्स्ट पार्ट ई दे रखा है। ई में ये बोल रहा है कि धरातल पर टकराते समय गेंद की चाल कितनी होगी, धरातल पर टकराते समय गेंद की चाल कितनी होगी, ठीक है, ये हमसे बोल रहा है। अब आप यहाँ से समझिए कि गेंद को हमने फेंका कितने से था, 40 मीटर पर सेकेंड से, त्वरण आपका कितना था, माइनस जी।
ग्राउंड, यहाँ से ग्राउंड तक आने में कितना समय लगा है, तो अभी हम देखे हैं 10 सेकेंड लगा है। अपने से पूछ रहा है कि कितने वेग से टकराएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो गति का समीकरण यूज करेंगे वो पहला v equals to U plus आप ए टी रखेंगे। V हमसे पूछा है, u की बात करें तो 40 है, प्लस a की बात करें तो माइनस जी यानी कि माइनस दस, और ये t, और t की बात करें तो t कितना दिया है 10 सेकेंड, तो गुणे 10 ये होगा। V बराबर 40 माइनस प्लस माइनस और 10 दहा पे 100 घटाएंगे तो आएगा माइनस साठ मीटर पर सेकेंड, माइनस साठ मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो यहाँ से समझिए आप, यहाँ पे ये बोल रहा है कि जो गेंद है v equals to minus साठ मीटर पर सेकेंड वो इससे टकराएगी। अगर आपसे केवल परिमाण पूछता है कि किस वेग से टकराएगी तो आप कहेंगे 60 मीटर पर सेकेंड से। लेकिन ये माइनस साठ का क्या मतलब है? माइनस साठ का मतलब ये है कि गेंद को हमने फेंका था पहले ऊपर की तरफ, लेकिन फाइनली गेंद टकरा रही है नीचे की तरफ, तो नीचे की तरफ दिखाने के लिए ये आगे माइनस आया है। क्लियर है? तो ये चीज़ आप समझ लीजिएगा और यहीं पे हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है, ठीक है। अब इसमें एक क्वेश्चन और है, उसे भी अपन देख लेते हैं। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन समझिए। नेक्स्ट क्या दे रखा है, तो नेक्स्ट का मतलब फोर्थ नंबर, देखिए क्या दे रखा है। एक गेंद को 180 मीटर की ऊंचाई से छोड़ा जाता है। अब ये समझिए कि जैसे ये था, यहाँ पे एक आदमी खड़ा है, ठीक है, और ये एक गेंद को हाथ में लिए पड़ा है और इसे छोड़ रहा है, और ये जो ऊंचाई दे रखी है वो बोल रहा है कि 180 मीटर की ऊंचाई से गेंद को छोड़ी जा रही है। हमने आपको एक चीज़ बताया था कि जब गेंद को छोड़ी जाए तो उस समय उसका प्रारंभिक वेग यानी कि यू जो होता है वो ज़ीरो होता है। यू कितना होता है? ज़ीरो होता है, ठीक है। बोल रहा है कि यह कितने समय बाद ज़मीन से टकराएगी, कितने समय बाद ज़मीन से टकराएगी, तो ये पहला क्वेश्चन है। लेकिन एक बात ध्यान से समझिए, अगर हम किसी चीज़ को ऐसे छोड़ेंगे तो वो जाएगी किधर की तरफ, नीचे की तरफ। तो गेंद किधर आ रही है, नीचे की तरफ, और जी भी आपका लग रहा है नीचे की तरफ, तो यानी कि हम बोलेंगे यू की वैल्यू तो ज़ीरो है, लेकिन अगर हम ए की बात करें तो यहाँ पे प्लस जी लेंगे, ठीक है, प्लस जी यानी इसे हम ले लेंगे 10 मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर, ठीक है। हमसे ये बोल रहा है क्वेश्चन में कि कितने समय बाद, अपने से पूछ रहा है टाइम, टाइम कितना लगेगा, लेकिन दिया है एच, हाइट दे रखी है, एच दे रखा है कि एच बराबर आपका 180 मीटर ये दे रखा है, अपने से ये पूछ रहा है। आप देखिए कौन सा इक्वेशन ऑफ मोशन यूज़ करेंगे, समय पूछ रहा है ना, हाइट दे रखी है तो दूसरा करेंगे, यानी s इक्वल्स टू हम रखेंगे U T plus half A T का स्क्वायर। ये अब यहाँ से समझिए s की वैल्यू कितनी है, s की जगह हम रखेंगे h और h आपका दे रखा है 180 मीटर। और यहाँ पे आप ये मत सोचिए कि h प्लस की माइनस, आप खुद देखिए ऊंचाई यही थी, गेंद को यहीं से छोड़ा जा रहा है और इधर ही आ रहा है, इसीलिए h को हम प्लस में ले लेंगे। H को किस में लेंगे, प्लस में। तो ये आ जाएगा 100 बराबर u की वैल्यू आपकी ज़ीरो है, u की वैल्यू कितनी है ज़ीरो इंटू टी प्लस एक बटे में दो, a के प्लेस पे हम क्या रखेंगे g, a के प्लेस पे g, तो g रखिए और ये t का स्क्वायर, ठीक है। ये 100, ये दो इधर आएगा, आ गया बराबर। अब देखिए g की जगह हम क्या रखेंगे 10 और ये बनेगा t का स्क्वायर, ये बन गया। जरा इसको इधर भेजिए तो अरे इसको आप ऐसे t स्क्वायर बराबर 100 गुणे दो बटे में 10 रख सकते हैं, तो 10 दहा पे आपका आ गया 100, ठीक है। तो ये बन गया 20, तो 20 आ गया, तो t बराबर आपका आ गया रूट बीस, कितना रूट बीस। तो हम यहाँ पे ये बोलने वाले हैं कि इतना सेकंड का समय लेगा ग्राउंड तक पहुँचने में, मतलब इतना सेकंड, रूट बीस सेकंड आपका समय लगेगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हमारा यहीं पे कंप्लीट होता है। इसमें बी पार्ट की बात करें, ये ए पार्ट था, अब बी पार्ट की बात करें तो बी क्या दे रखा है जरा वो देखिए। बोल रहा है कितने वेग से टकराएगी, कितने वेग से ये गेंद जो है वो टकराएगी, यानी कि अब हमसे पूछ रहा है v की वैल्यू, कि v की वैल्यू क्या होगी। अपने को u दे रखा है ज़ीरो है, a दे रखा है वो प्लस g है, और हमसे हाँ हमको और एक चीज़ दे रखा है कि कितने वेग से टकराएगी और पहुंचने में समय कितना लग रहा है t, और t की वैल्यू कितनी है रूट ट्वेंटी, इतना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें कि कितने, अच्छा एक और चीज़ कर लेते हैं अपन, अपन ये इक्वेशन यूज़ नहीं करते हैं, अच्छा दिया है ना रहने दो। h की वैल्यू दे रखा है 100 मीटर, आप देखिए कौन सा इक्वेशन यूज़ करना ज़्यादा बेहतर होगा। यहाँ पे थर्ड इक्वेशन यूज़ कर लें, इसको देखिए आप सेकंड भी यूज़ कर सकते हैं और थर्ड भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि टाइम का अगर लोचा न रखें इसमें तो भी आप क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए हम रखेंगे v square is equal to U square plus two A S. तो v स्क्वायर बराबर यू, यू की वैल्यू कितनी है ज़ीरो, यू की वैल्यू कितनी है ज़ीरो, प्लस टू ए की वैल्यू कितनी है दस, जी रखेंगे दस, एस की वैल्यू सौ, ये है। तो v बराबर आपका आ जाएगा रूट में, अब देखिए इसको लिख सकते हैं दो गुणे दस गुणे सौ, और सौ का वर्गमूल कितना होगा दस, ये पहले ही आ गया। ये अब बीस बचा, बीस को लिख सकते हैं चार गुणे पाँच, तो चार का वर्गमूल कितना होता है दो, अंदर क्या बचेगा ये, तो यहाँ से बीस रूट पाँच आ जाएगा। तो v बराबर इतना मीटर पर सेकेंड। हम ये कहेंगे कि जो गेंद है, मतलब अगर किसी गेंद को 180 मीटर की ऊंचाई से छोड़ा जाए तो धरातल तक पहुंचने में इत-, धरातल तक पहुंचने में समय लगी इतना, और इतने वेग से वो टकराएगी। बात समझ में आ गई? तो इस तरीके से हमारा ये पार्ट आज का कंप्लीट होता है, ठीक है। और आपने आज जो भी देखें, जो भी क्वेश्चन आपने देखा, सब अपने आप में बहुत बेहतर क्वेश्चन थे, ठीक है। इसके आगे वाले लेक्चर में हम एक और इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट देखेंगे जिस पे क्वेश्चन आता है तो आपका एक बार दिमाग हिल जाता है, ठीक है, वो भी अपन समझेंगे लेकिन नेक्स्ट लेक्चर में। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तो थैंक यू।